प्यार ये शब्द सुनकर दिल में एक अलग ही अहसास होता है, लेकिन यही प्यार जब एक कदम आगे बढ़कर प्रेम विवाह का रूप ले ले तो समाज के लिए बदहजमी का कारण बन जाता है। जी हां, जिस प्यार को ईश्वर का खूबसूरत तोहफा कहा जाता है, वही लोगों के लिए नासूर बन जाता है। ऐसे ही कुछ हुआ कानपुर के प्रेमी युगल के साथ। कानपुर की एक लड़की अंकिता ने एक VIDEO बनाकर उसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जिसमें उसने अपनी दर्द भरी दास्तां सुनाई और सभी से हाथ जोड़कर विनती की कि VIDEO को शेयर करें। देखिए ये VIDEO.
और मुझे मेरा प्यार मिल जाएगा। इस VIDEO को शेयर करो।
दो मिनट बारह सेकंड के इस VIDEO में अंकिता ने अपनी आप बीती सुनाई। ये बताया कि कैसे उसके माता पिता उसकी दूसरी शादी कराना चाहते हैं। उसके प्यार यानी उसके पति जिसके साथ उसने भागकर शादी की, उसे सलाखों के पीछे डलवा दिया और घर में उसके साथ मारपीट भी कर रहे हैं। इन सब के पीछे महज प्रेम विवाही कारण नहीं है। दरअसल अंकिता ने जिस संदीप के साथ जीने मरने की कस्में खाई, भागकर दिल्ली में सात फेरे लिए, वो संदीप कोई और नहीं, उसी का सगा मौसेरा भाई है। सुनने में यकीन नहीं होता, लेकिन ये सच है। और हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार मौसी के बेटे बेटी भाई बहन होते हैं, लेकिन पति पत्नी नहीं हो सकते। बस यही सबसे बड़ी इस रिश्ते की फांस बन गया। दोनों ने भागकर शादी तो कर ली, लेकिन अब हालात ये हैं कि पिया सलाखों के पीछे हैं और प्रेमिका घर में बैठी सितम झेल रही हैं। दरअसल अंकिता के पिता ने बेटी को नाबालिग बताकर संदीप के खिलाफ अगवा करने का मुकदमा दर्ज करा दिया। वहीं अंकिता का दावा है कि वो 20 साल की बालिग है और उसके परिवार वालों ने उसके पति पर झूठा आरोप लगाया है।
से बुलाकर पुलिस वालों के हवाले कर दिया। मेरी उम्र बीस साल है। झूठ आधार कार्ड मम्मी पापा ने बनवा कर मेरे हस्बैंड को जेल भेज दिया। अब कहते तो दूसरी शादी कर ली, मुझे दूसरी शादी नहीं करनी है।
वहीं संदीप के परिजनों का भी आरोप है कि शादी को गलत ठहराने और उनके बेटे को झूठे आरोप में फंसाने के लिए अंकिता की फर्जी जन्मतिथि वाला आधार कार्ड इस्तेमाल में लाया जा रहा है। संदीप और अंकिता की प्रेम कहानी हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार गलत है, लेकिन कहते हैं ना, प्यार अंधा होता है। समाज भले ही इस शादी को ना माने, लेकिन दोनों ने भागकर शादी कर ली है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या आज की पीढ़ी भाई बहन के रिश्तों की वर्जनाओं को तोड़ देगी जो संस्कार में घुले मिले हैं। कानपुर से अमरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।